नमस्कार, आप देख रहे हैं punjabkesari.com और मैं हूं आपके साथ इशिका गुप्ता। Rahul Gandhi की अगुवाई में चल रही Bharat Jodo Yatra फिलहाल कुछ दिन के विश्राम पर गई है, लेकिन Rahul Gandhi की शर्ट एक चर्चा का विषय है। बता दें कि 108 दिन Bharat Jodo Yatra चली और इस बीच Rahul Gandhi की हाफ स्लीव्स की एक सफ़ेद टी-शर्ट काफ़ी चर्चित हो रही है। 108 दिन Rahul Gandhi को इसी हाफ स्लीव्स की टी-शर्ट में देखा गया है, जो कि अब एक सियासी मुद्दा बन गई है। आज यानी सोमवार को सुबह-सुबह भी Rahul Gandhi बड़े नेताओं को श्रद्धांजलि अर्पित करने पहुंचे और यहाँ हैरान कर देने वाली बात यह है कि आज भी Rahul Gandhi इतनी ठंड में फिर से टी-शर्ट में दिखाई दिए। बता दें कि दिल्ली में 4 डिग्री तापमान में भी राहुल केवल एक टी-शर्ट में दिखाई दिए। सूत्रों के मुताबिक congress नेता Rahul Gandhi ने सोमवार सुबह MahatmaGandhi, IndiraGandhi, राजीवगांधी, JawaharlalNehru, lalbahadurshastri और अटल बिहारी को श्रद्धांजलि अर्पित की। खास बात यहाँ ये रही कि Rahul Gandhi ने आज atalbiharivajpayee को भी श्रद्धांजलि अर्पित की, परंतु शर्ट का ये सियासी मुद्दा बता दें कि बीजेपी भी अभी खत्म करने को तैयार नहीं है। बीजेपी भी लगातार Rahul Gandhi की शर्ट पर हमले बोल रही है। बीजेपी का कहना है कि आखिरकार राहुल ऐसा क्या करते हैं कि वो भरी ठंड में भी हाफ स्लीव्स के कपड़े पहन रहे हैं। राहुल भी पीछे हटने वालों में से नहीं है। Rahul Gandhi ने भी लाल किले से भाषण देते हुए कहा कि कपड़ों पे मत जाइए, कपड़ों के बारे में उन लोगों से पूछिए जो बुनियादी चीज़ों में शामिल गर्म कपड़े भी नहीं खरीद सकते हैं। और इसी को लेकर अब सियासी माहौल एक टी-शर्ट की वजह से काफ़ी गर्मा गया है। आखिरी में आपको बता दें कि यात्रा अब एक बार फिर 3 जनवरी से शुरू की जाएगी और अभी तक यात्रा 9 राज्यों को कवर कर चुकी है। आगे आपको बता दें और ये भी माना जा सकता है कि जैसे जैसे यात्रा बढ़ती जाएगी वैसे ही वैसे सियासी हमले और सियासी माहौल और भी गर्म होता जाएगा। अभी के लिए केवल इतना ही, लेकिन ऐसी ही ताज़ा तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए देखते रहिए punjabkesari.com।